श्याबाद शरीफ साब ने भी ये कहा है कि नरेंदर मोदी जी को जो प्राइम निस्टर ने भारत के के जी आईए सी पैक में हिस्सा लीजिए और इस बड़े प्रोजेक्ट का हिस्सा बने आप क्या कहेंगा आपको लगता है के इंडिया होगा देखें पूर्शने वाली बा लादी किसी की है दिवाने हम हैं क्योंकि पैसा आता है वहां से यह मैं इस पर इत्रजाज करूंगा सबसे पहले तो मैं यह चाहूंगा कि शबाज शरीफ साब मैं एक तो उनको है कि जो मुस्लिम नून है इनकी हिस्ट्री है कि भारत से यह प्रैक्टिकली अच्छे शरीशिप ठीक करें आपने बेबी स्टेप लिया था कि भारत भारत के अंदर आपने हाइग क्मिशन में ट्रेड मिनिस्टर भेजा था लेकिन ट्रेड नहीं किया यह ज्यात्ती है और जो जिस तरह के श्वाहिद जिस तरह के चीजें एक दूसरे के शब को शुभात हैं ए भी उन्होंने cross border terrorism की बात की SEO के जो Delhi declaration है उसमें भी उन्होंने फिर वो ही cross border terrorism की बात की तो सबसे पहले मेरे यही request होगी कि पहले वो जो अपने शिकूक और शुभात हैं उनको दूर करें और उसके बाद ये किसी का आई देखें जाती दौर पूछें तो अपने trade की बात करें वो BRI वाले उनका अपना problem है उनका road initiative जो है उनका चाइना वालों का उनकी product है आप उनकी product जो है वो बेचने की पूशिच्च ना करें वो खुद बेच लेंगे बिड़े अच्छे salesman है उनका अपना जिसमें तक्वीर की मोधी साब ने मोधी साब ने हिंदी में की रशिया वालों ने रशियन जबान में की पूटन लेकिन हमारी royalty जो है जो British royals है हमारे शहबाज श्रीफ साब उन्होंने English पर तक्वीर की मैं हरान था उसकी क्या वज़ा है इतनी कमांड है English language पर इनको या इतना प्यार है British अपने जो आका थे उनसे इतना प्यार है कि अभी तक उस प्यार में हम दीवाने हैं लेकिर ये कि मैं समझता हूं कि आज कहीं हर बाते करना चाहूंगा मैं एक तो आर्जू मैं कुछ चीज़ों पर नहीं बोल सका क्योंकि मैंने मैं आपको बताया मेरी मसुफियत थी जो उसके फॉर्म जहां से लास मैंने छोड़ा था उसके बाद एक चीज़ हुई थी कि एदुलहजाब बख्राइद थी यहां पर उस पे मैं एक बात आपको बताना चाहूंगा कि मेरी मेरी परवरश किस महाल में हुई है मैं थोड़ इस सबसे पीरी चीज़ को कुर्बान किया जहें आज सबसे प्यारी चीज़ आप की क्या है पैसा है अब उसको कुर्बान करना है तो क कर्बानी कताबों की को से किक चृ wallet जिरके पास कपड़े न हनप पापतहर हैं आप उसको कहशब्यानों झालो और फिर उसके बाद बताता हूं दुक के साथ हमारी पाकस्तान में के अंदर इसलाम से इतनी दूरी है जितनी साथी एंडिया से इतन disparог हमने सिर्फ इस इस एक सिर्फ नाम का इसलाम हम मैं उसी कल्चर से आया हूँ है क्या उस दिन होता क्या है जो प्रैक्सिस हैं बखरा ख्रीदा जाता है उसको करके आदे का उसी दिन बार भी क्यों आदा फ्रीजर जाता है जो है वो शौकत खानमी जमात इसलामी को बेहिए जाती है इसलाम की खिदमत नहीं है मेरे अजीज द दूसरी खबर जो सबसे ज़्यादा हाट चल रही है आपने भी वो देखा है आज जो दो खबरें जो इस वक्त में जिन पर मेरे लिए ज्यादा नाज़र रखती तीरे खबरिंग कर लें इस पर बात करना चाहूं आश्टू एक तो जो बात है कि आज आज आई-एम-फ के जो रिप्रेसेंटिव हैं वो मिले खास आप से अब वो मेरे जहन में एक फॉरन एक हर्चल चुरू हुई क्योंकि मैं प्लिटिकल साइंस का स्टूडेंट हूं उनको क्या मजबूरी बन गी जाकि इम्रान खासे मिलने जिनको सारा कुछ छोड़के जा चुका है अब उसकी अगर सबसे बड़ा जो मुंस्तु आज भी अमेरिका को अमीद है कि अगर इम्रान खान वापस आएगा तो सी पैक को फेद रोकेगा और हमारे इंट्रेस्ट को रोकेगा उसी उमीद पर हो जाकि आज पिर उसके सामने टेबल पर बैठ के हैं कि भाई-जान हम आप भी आज हम दूआ को हैं एक तो सबसे बड़ी वजा यह दूसरी वजा यह है कि इस वकट जो हमारे डाक्टर भाय जान है जिनको पाकस्तान से भाग कर आकर यहां डाक्टरी कर रहे हैं तो दो हजार के खिल्ब हैं जो इस वकट जो बिहोश हो रहे हैं खासाब के मुहबत में उनके डालर जो है वो लावी टाम रही है वो कांग्रसमेन उस तेरिटरों के पीछे भाग रहे हैं वो खलीलजादे साहब के पीछे भाग रहे हैं तो उनको वहां से भी उमीद है वहां से भी प्रेशर है आई ये वैंको के नहीं जी उनको भी खुश किया जा और दूसरा मैंने मैं यह कहूंगा कि अमेरिकन जो है वो एजेप टर्की बहुत पैसा देते हैं बार्वर्कों में लेकिन वहां अपने एजेंट्स को इतनी ब्रेक जूर देते हैं कि एलेक्शन जीतने के लिए बेशक हमारे खिलाब नारे लगवालों हम इस पर इजाज़त देते हैं मैंने क पॉलिटिकल स्लोगन बड़े भरकूर त्रीके से पचपन इनों जलसे किये साइफर के खिलाब डेवड लू के खिलाब आई डेवड लू एलेक्शन लड़े तो हो सकता है इम्रान खान जितना ही वोट लेले पाकिसदान से इतना पापुल रहों करते हैं अब उसमें यह द इम्रान खान के फेवरेट एयार वाई ने जो नियूस लगाई है उसकी पिक्चर में से बीच में से खान साब को यह उड़ा दिया उनोंने उनोंने जो पिक्चर लगाई है उसमें चैनल तो नहीं बंद किराना ना दुबारा अपना वो देखे खे ख़बर तो फिर उनों लेकिन उसमें जो थे वो बैठे थे साथ उनके हमाद अजर बैठे थे और मैंने पूरा शाम एमूद कुरेशी थे जी दी जी मैंने पूरा देखा एस्टर पेरास रूइस जो इसमें आई एम एप करी प्रिजर्ड़ेव हैं पाकिस्तान में मैंने पूरी उस पे रिसरच की लेकिन उसके पीछे जो नजर आ रहा है मैंने बताया कि अमेरिकन इंटरस को सरफ एक ही इंसान प्रोटेट कर सकता है इम्रान खान न्याजी और वो अमेरिकन हलाके हलाके अमेरिका बहुत कम्जोर हो चुका है फारन पालिसी अमेरिका के हाथ से पूरी दुनिया ऐसे निकल हाथ हराम को कम्पनी दुनिया की सबसे बड़ी कमपनी है जिन में अमेरिका थोगी दौनों कटे थे लेकिन वो छोड़ कर चुके हैं अस्बसे बड़ी बात यह है अमेरिकन फारन पालिसी की हलत यह है कि दो आज जो हैं इरान के पास से टेंकर गुजर रहे थे दोनों पर किया इरान के इरान ने उनको हास्टिज बना को कबज़ा करने की कोशिश की है अमेरिकन आगे हुए हैं को कौन पूछता है इस वकट हालात ही बहुत खराब हैं अमेरिका के अंदर इंटरनल एंड इंटरनल भी हालात है मैं चोट इसी मिसाल देना चाहूँगा चार जुलाई उन्होंने फिर उस पर प्लिटिकल स्कोरिंग की है कि यह गन रेलेटिड इशू है मैंने उसको री बटल उस पर किया था कि तीनों शैर जितके अंदर यह शूटिंग हुई है वहाँ पे जो बेर है वो सारे डेमोक्रेट है और दूसरी जिन जिन गन्ट के साथ शूटिंग हुई है वो सारी की सारी illegal guns है और Republican भी illegal guns के खलाफ है लेकिन वो उस तरफ नहीं जाते क्योंकि इस वकत दुनिया के अंदर मैं बलके आज एक tweet कर रहा था जो दुनिया के अंदर democracy जो है वो शदीद decline में है one party rule जो कि China का model है वो popular होता जा रहा है जो भी party है जहां जहां भी इस वकत अपने इक्तिदार में है वो हर illegal legal तरीके को अपने को इस्तमाल करके अपना असल रसुख बढ़ाने की कोशिक कर रही है आप मैं इसकी detail में नहीं जाऊंगा क्योंकि उसके लबी discussion हो जाईए जिस तरीके से Department of Justice को एको अमेरिका में केजी में साइल से इस वकर इस्तमाल किया जा रहा है Republicans को कहा जाता है कि they are homegrown terrorists जो बाइडन ने अगले दिन अपने Supreme Court को कहा है कि this court is not a noble court इशारा ये दिया है कौम को कि इसके खलाब बेतिजाज के लिए निकलाओ तो क्या इसके पीछे motive है 1.0 unlimited power no check and balance तो ये एक popular उटा जाए फ्रांस के अंदर आप देखने रेटार्मेंट की एज उसके खतम की थी मिक्रा ने उसके अहलन देख लिया और दुनिया के और कई मौमालिक है जिस तरीके से socialism के तरफ जाते हैं और दूसरी एक जो बात मैं जो दूसरी एक आज के आपकी खबर थी पाकिस्तान के अंदर के वहां पे एक मीर पुर खासिंद के अंदर एक आठ एक लोगों का कुमबा है जिनको जिनमेंसे पांच लोगों को रेस्क कर लिया गया सिर्फ इसलिए को इस अब मैं यह बताना यह चाहूंगा कि जयत्ती की है अब जयत्ती किस तरीके से है आपको पता है शायद कि इसराइल के साथ इस वकत एजिप टर्की यूई बहरीन इन सब के सफार्थी रिलेशनिशिप के साथ इन जॉर्डन एजबर सौदी रेविया ने अपने उपर से फ् के कई जो पिछले रूलर्स थे वो इसराइल के साथ अपने रिलेशनिशिप ठीक करने के लिए बैक डोर डिप्रोमेजी करते रहे हैं वो मीरपुर खास के पांच लोगों को पकड़ लिया है किस दीके से पकड़ा गया है स्टेट डिपार्टमेंट ने चेक स्टेट बैंक ने चेक किया है कि मीरपुर खास के अंदर एक वेस्टन यूनियंग की एजनसी है उसके जरीए पैसे आ रहे थे अब मैं पैसे बता लेता हूं कितने थे छे साल में 20 लाक रुपया वो जाके मज़्दूरी करके इसराइल के अंदर जाते किस तरह थे वाया जार्डन या सिर प्रामा क्या किया जा रही गरीब लोग है मिचले वो जो उनका बज़र्ग था उसने एक इरानी और से शादी की थी जो कि यह उदी थी बाद में मुद्वान हो गई लेकिन उनकी एक बची वो इसराइल के शिफ्ट होगी यह लोग वहां जाके मज़दूरी करते थे कारव गाडियन्ट होते थे जिन्हों ने छे साल के अंदर बीस चे साल में बीस लाक रुपया बेजा है कितना पैसा होगा इन्हों ने स्टेट डिपार्ट पूर्टी दिखाई है अफ आई ने पूर्टी दिखा ली और कुछ शर्मो हाया करो सारे के सारे डालर अफगानी खरीद आफ आप कह रही हो कि वो मेरा मसरी और जहां से सारी अपनी इस्लामिक गाइडलाइन लेते हो थादी रेविया से वो उनके साथ तो लवी डवी हो रहे हैं वह और खुद यहां घरीब लोगों को सांस ने लेने देते हो आप नौसो के करीब हाज मैं जो आपने देखने वा हालात हैं आप देखें शिया लोगों के साथ क्या होता है हमारी सिंध के अंदर हिंदू ब्रादरी के साथ क्या होता है सिक्षों के साथ क्या होता है और मैं इस पर क्या बताऊं कि यह मैं इसको कंडम करूंगा यह जो इसराइल के जो लोग गये हैं इनको इन्होंने करना चाहता है खांसाब आजकल सुना है कि मुबईना तोर पर उन्होंने अपना यूटूब का चैनल मानिटाइज करा लिया है और हम दूसरे तीसरे दिन उसको वहां पे कुछ ना कुछ जाहर है आम देन उसके चुरू हो चुकी है तो उन्होंने बोलना ज़ूरी समझते हैं खांसाब की पता नहीं इस वकत या तो मेरा इतिजाद है बलके मेरा मेरे फीलिंग से इसके लिए के हमारे पाकस्तान में हार्ट पाकस्तान को बाइपास हार्ट सर्जरी की ज़ूरत है ऐमर्जंसी में पढ़ी है बड़ी मुष्कल से सांस ले रही है लेकिन आपके डाक्टर कहते हैं के स्टंट डाल देते हैं इसे बज़ारा करो लेकिन इस तरह हो गा इस तरह चलेगा नहीं पाकस्तान इस तरह चलने का बिलकुल ही नहीं चल सकता तो मेरी रिक्वेस्ट है जो भी लोग डाक्टर हज़रात हैं कि खुदारा इसकी ओपन हार्ट सर्जरी करो वरना नहीं बचेगा मैं मिथाल दे रहा हैं मिथाल यह दूगा खान साब ने अगले दिन फरमाया है अपनी आखरी स्पीच के अंदर और कुछ इंटर्वियूस में भी खल्प जानी है कि इन्हों ने अपने इंटर्वियू में फर्माया कि मुझे अरेस्ट कर लिया जाएगा बहुत जल्दी और फिर आमने फर्माया कि घरों में नहीं बैटना, पूरामन तरीके से बाहर निकलना है, उसी ऐपने खिताब में उन्हें फिर्मा लिया है, कि गुलामी से मौट अच्छी, छिए, जीए, दूसरा उन्हें कह दिया कि फ्रांस के लोग देखो किस तरह घरों को जला हैं, डिला र तो पता नहीं है फिर हमारे देखने वाले जो डाक्टर हैं जिन्होंने इसकी सर्जरी करनी है उपनार्ट उनके हाथ क्यों कांप रहे हैं क्यों वो पाकस्तान को सेव करने से कासर हैं क्या हालात हैं मैं आफ यह पॉइंट शर्मिंदा हूं मैं एक खुद वकील का बेटा हूं खुद वकील हूं वकीलों का कजन हूं वकील का बाप हूं लेकिन जिस तरीके से आपके सुप्रीम कोट के जज्जिस बहेव कर रहे हैं यूट्यूबर्स को बुला बुला कि उनको जो मैसेज दे रहे हैं यह मैंने आई चक डूडिशल हिस्ट्री में सुना ही नहीं है और जीस तरीके से 16 में अगले दिल 16 जमानतें दी और जमानतें देने के लिए कह देते हैं कि फ्यूचर में जो यह क्राइम करेगा उसकी भी जमानतें दी जाओ आज शेहनशार का दिल खुश है कितनी जमानते चाहते हैं एक लाक जमानते दे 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 दो मुस्तबिल की जमानते दे दे दो यह जुदिशनी बिल्कुल सार इसी तरह हो रहा है आज दो मुझे यह तो बता दें कि हम लोग फिर क्या क्या सोचें किदर जाएगा आपका पाकस्तान अभी तो सर अभी तो आएम एफ के मुबारक बाद यहीं चल रही थी के जी डॉलर जो है वो 270 पर चला गया है डॉलर आज फिर 281 पर आ गया है तो अब यह लोग किस तरह से मैनेज करेंगे हाला तो बिलकुल वैसे ही है जैसे पहले थे बई डालर की डिमार्ट देखें आपने पहला कदम क्या किया है आईम एफ के पैसे होंकि जब लैटरा फिंटाइटा है सबसे पहले जजों की तरहा दो दो लाक रुबाग दूसरा क्या हुआ है कि मेरे जो बाहर के पड़े हुए यह जो रॉयल हमारी रूलिंग एलीट है इनके इनोंने कुछ प्र जिस दिन ये मैंने टूइट किया है मेरे भाई पाकस्तान में डालर लाना पैसा लाना मुश्किल नहीं है उस पैसे को रोकना चैलेंज है मैं खुद इस वकद स्टाप वाच हाथ में पकड़ के बैटा हूँ स्टाप वाच कितने घंटों में यह पैसे लंदर जाएंग यह पहली दफ़ार आर्जू पैसा नहीं आ रहा है पाकस्तान में मैं करेक्शन करना चाहता हूँ यहां पर आपने जब अपने अमरीका की जंगल लड़ी अफगानस्तान में रशिया के खलाफ आपने कंटेनर में डालर लिये थे उनमें से एक भी डालर नहीं है पाकस्तान में लेकिन सार इनोंने कोई सबक नहीं सीखा अभी तो यह कहरें के UAE भी हमारिया प्रोजेक्ट लेकर आ रहा है तो जपैन की भी बाते की जा रही है और जूसरी तरफ जी प्राजेक्ट नहीं है एरपोर्ट बेच रहे हैं हाँ मोटर्वे का प्राजेक्ट कोडिया को आपने बेचा था उनका अच्छा रहा है प्राजेक्ट सुनाया तो मोटर्वे पर रेट ही इतना ज्यादा है गाड़ियों का उस पे आम कोई अगरी बार्मी जो चड़ी निसकता उस पे इसी तरह होगा आगे एरपोर्टों के पर भी चीज़ें अब आप एसेड पेचेंगे लंडन से पाइटियां आ चुकी हैं लूटने के लिए बड़े-बड़े नए त्रीके मनी लांडरिंग के ला चुके हैं पहले पनेमा लीक था अब को और चीज़ लीक हो उपाए साल बारी और कौन को पता चलेगा कि उनकी क पाकस्तानी नहीं करुंदा उनके सिरफ हाथों में पाकस्तानी पासपोर्ट है और साफ बचोंकि डूल स्टेशंशिम्ट है पीछे नी चाट्बोर ऐकस्पोर्ट पासपूर्ट ये सारे के सारे बिड़िश जंटों के पोते दोते हैं और दूसरे कौन है लोर मिडल क्लास के बच्चे जिन्होंने CSS किया रही जिए एक माडल केस आपके सामने पेश कर देता हूं आपकी कौम के सामने मैं कहा तो आज मुझे एक तोफ़ा भी देना चाहिए कि बड़े अरसे के बाद आया हूं कुछ तो दे जाओ ना इनको कुछ तो कते हैं ना फू के दस हजार माडल हैं पाकस्तान में जिसको मैं बार-बार ये कहता हूं कुरॉप्ट रूलिंग एलीड है खुद हूँ वह एक आर्मी जर्मल था उसका एक रिष्टेदार वट्टू था बेरोक्रेट जिसके उपर कुरॉप्शन के चार्जिस हैं और बंद्याल साथ के फैल चुका है पाकस्तान के ये कैंसर है और इसकी सर्जिरी कौन करेगा ये बहुत बहुत ज्यादा बहुत बड़ी विल की और बहुत बड़ी डेडिकेशन और प्रेटरिटिस्म की जरूरत है ये सर्जिरी जो करेगा जो काडियालोजिस सर्जिरी करेगा वो मुझे अभी तक तो कोई नज़र नहीं एक बंदे पर अभी उवीद है मुझे वरना मैं कल बड़े उसे में कहता रहा हूं कि हमारे पाकिस्तान में माएं बच्चे पैदा करी नहीं तो मेरा मकसद है जिनके जो पैदा होते ही जिनकी खायश होती है कि मैं डूल सीटिजन किस तरह बनूगा लंदन में घर किस तरह बनेगा बंदले ले रहे हैं पाकिस्तान में करते हैं बदला लेते हैं तो बास तरफार एक तो मुझे घिला है इस बात का कि आदे आपके इस वकद पीज़ने की पहले मेकैनिक बनते हैं मैं डाक्टरों को मेकैनिक समझता हूं को बाडी ठीक करने की वो लेते